So this is part two of untold truth in real estate industry. तो आज uh, मैं कवर करने वाला हूँ Plots के अंदर प्लॉटों की सच्चाई बताने वाला हूँ। जैसे कि हम बहुत बार जो मेरे भाई लोग प्लॉट देखते हैं, किसी सेक्टर में देखते हैं, तो एक मेजर प्रॉब्लम जो सबसे बड़ी बड़ी है, सारी तो नहीं कवर कर सकता, लेकिन एक ये है कि एक मेजर बड़ी लार्ज ऑडियंस को जो प्रॉब्लम फेस होती है मैं वो कवर करता हूँ। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब आप प्लॉट बाय कर रहे हो किसी भी सेक्टर के अंदर, फॉर एग्जांपल अगर कोई हुडा सेक्टर है, सेक्टर 56, 55, 57, 45, 46, 47 DLF, तो यहाँ पे आप अप्रोच करते हो Real estate एजेंट को। Real estate एजेंट आपको प्लॉट दिखाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ the time एक कॉमन चीज़ आती है कि सर ये फाइल है, ये प्रॉपर्टी किसी ने ले ली है और ये किसी ब्रोकर ने एग्रीमेंट किया हुआ है और ये फाइल है, आप ओनर से नहीं मिल सकते। तो ये चीज़ ब्रोकर आपको शुरुआत में नहीं बताता है, वो आपको तब बताता है जब आपको प्लॉट समझ में आ जाता है, जब वो देख लेता है कि हाँ ये पार्टी इसमें इंटरेस्टेड है। अब इसमें दो कैच हैं, या तो वो फाइल होती है, फाइल होती है, फाइल का मतलब मैं आपको एक सिंपल बताता हूँ कि ये होता है कि बिल्डर, जैसे एग्रीमेंट टू सेल होता है, जिस प्रॉपर्टी का मैंने अगर ब्रोकर के साथ एग्रीमेंट टू सेल कर लिया है तो हमारे बीच में एक सौ रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर एक एग्रीमेंट होता है कि तू मुझे इस डेट पे पेमेंट देगा, या और उसके अंदर ब्रोकर ये भी लिखवा लेते हैं कि they can get the property allotted to their name और the party of their choice. आज मैं दोनों पार्ट कवर करूंगा कि किस तरह से ये हानिकारक है प्लॉट ओनर के लिए भी और हानिकारक है कस्टमर के लिए भी। कस्टमर के लिए ये हानिकारक ऐसे है क्योंकि जब फाइल होती है, फाइल वर्ड का यूज़ किया जाएगा क्योंकि यही एक कॉमन टर्मिनोलॉजी है जहाँ पे ब्रॉक्स बहुत सारे ब्रोकर उसको यूज़ करते हैं, सर ये तो फाइल है, फाइल का मतलब होता है कि एग्रीमेंट हो चुका है। तो अब इसके अंदर बेसिकली एज अ बायर आपको ये uh, सचेत रहना है कि ये फाइल है किसकी। नॉर्मली क्या होगा कि आपके सामने पेपर ला के रख दिए जाएंगे और ब्रोकर आपको बोलेगा सर ये देखो प्रॉपर्टी के पेपर, आप हमारे से रेट तय कर लो और हम आपको पेमेंट आपको ओनर को ही देनी होगी। तो उसके अंदर ये होता है कि वो एक रेट तय करके आया है, अगर उसी ब्रोकर की फाइल है तो किसी हद तक कोई प्रॉब्लम नहीं है जिसके नाम से वो एग्रीमेंट हुआ हुआ है। और साइन ज़रूर चेक करें कि सेलर ने जो Real estate डॉक्यूमेंट्स पे साइन करे हुए हैं और एग्रीमेंट के ऊपर जो साइन करे हैं वो मैच करने चाहिए, और एग्रीमेंट किस डेट का हुआ हुआ है और किस प्राइस का हुआ हुआ है। अब जो बड़ी प्रॉब्लम है वो होता है कि फाइल टू फाइल, मैंने जैसे अगर लगा लो कि मैं ब्रोकर हूँ, मैंने एक फ़ाइल बुक करी, मैंने अपने दोस्तों को बताया, तो जिसको बताया अब उसका पेट जुड़ गया उसके साथ, उसने आगे किसी को बताया तो उसका पेट जुड़ गया उसके साथ। तो ऐसे अगर चार पांच लोग बीच में इन्वॉल्व हो जाएंगे तो हर स्टेज के ऊपर अगर मैंने पचास रुपए की चीज़ ली है और इसको बोला कि भाई तू फिफ्टी टू में बेच दे, तो फिफ्टी टू वाला आगे बोलेगा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर वाला आगे बोलेगा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स वाला बोलेगा आगे सिक्सटी, तो ओनर के पास पचास ही जाने हैं। तो ये जो बीच के दस हज़ार रुपये हैं ये फाइल कॉस्ट है। तो एज अ बायर आपको मेक श्योर करना है कि इन फाइल्स को अवॉइड भी कर सकते हो, नहीं अवॉइड करना तो जिसने फाइल ली है उसी से मिलो, पेपर्स मत देखो। अगर फाइल आती है सबसे पहले आपका काम होना चाहिए सर एग्रीमेंट दिखाओ, एग्रीमेंट दिखाओ, और उससे आप मेक श्योर करते हो कि जिसका एग्रीमेंट पे नाम है आप उसी से बात कर रहे हो। यहाँ पे अगर नाम बदले हुए हैं तो बोलेगा सर ये मेरे दोस्त ने या मेरे चाचा के, नॉर्मली यही होता है कि सर मेरे रिश्तेदार ने करी हुई है, इन्वेस्टर है। एक तो आपका ये क्लियर हो गया। दूसरा, दूसरा इसके अंदर क्या होता है कि जो फाइल लेने वाला होता है वो पेमेंट करता है, कुछ कच्चे की करता है या पक्के की करता है, वो अकॉर्डिंग टू द एग्रीमेंट होता है। अगर पक्के की करिए तो एंट्री रिवर्स होती है। तो कोशिश करो अगर फाइल बाय कर रहे हो, कोशिश करो तो पहले तो डायरेक्ट ही मीटिंग करो। और इसका एक और उपाय भी है, आप उनको ये बोल सकते हो कि आपने फाइल ले रखी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमारी मीटिंग सीधा मालिक से करवाओ, है ना, हम सीधा आपका जो भी मार्जिन है हम आपको फेयर दे देंगे। तो उससे ये होगा कि जो फेयर अमाउंट अगर उसने बीस पच्चीस पचास लाख रुपए दे के कोई प्रॉपर्टी होल्ड करी हुई है, जो उसको लगता है कि भैया मैं आगे निकालना चाहता हूँ, तो उसको बोलो यार आपने बुक कर रखी है, फेयर मार्जिन जो होगा वो आपको दे देंगे। तो बेसिकली आप यहाँ पे ये कर रहे हो कि मार्जिन को कम कर रहे हो, मार्जिन को कम कर रहे हो और सही बंदे के हाथ के अंदर पैसे दे रहे हो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मार्जिन ज़्यादा होगा तो ब्रोकर कोशिश करता है कि इतने बड़े मार्जिन के अंदर भैया अगर ज़्यादा है तो वो अवॉइड करेगा कि ओनर से मीटिंग कराना। तो आपको ये चीज़ ज़रूर ध्यान में देखनी है कि आप मार्जिन कम से कम ही पे करो जितने, और पैसा सही बंदे के हाथ में दो। अब एक दूसरी मेजर प्रॉब्लम मेरे को यहाँ पे कुछ एक मेजर प्रॉब्लम ओनर साइड की जो आई है वो मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। एज अ ओनर जब आप किसी भी एक ऐसे बंदे को प्रॉपर्टी अपनी देते हो कि जो जिसका ख़रीदने बेचने का काम है, तो वहाँ पे भी आपको मेक श्योर करना है कि आप टाइम कम दें या फिर आप डायरेक्ट पार्टी को ही दें। कभी-कभी ब्रोकर भी ये बोलते हैं पार्टियों को कि सर ये पॉलिटिशियन है पीछे या एसपी साहब है, कमिश्नर साहब है, वो थोड़ी करेंगे। तो ओनर कहता है कि हाँ यार मेरा तो अच्छा प्रॉपर्टी अच्छा अच्छा वहाँ का कमिश्नर ले रहा है तो आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हाँ वो तो नहीं आएगा, या कोई और एजेंट है जो कि एक बड़ा नाम जो कि सामने नहीं आना चाहता। तो उसके अंदर ये होता है कि आपको ओनर सोचता है कि यार पेमेंट आ जाएगी, लेकिन कुछ काफ़ी सारे ऐसे इंसिडेंट्स मैंने देखे हैं कि जहाँ पे ब्रोकर अगर कोई चीज़ बेच नहीं पाता तो टाइम बढ़ाने की कोशिश करता है, कहता है अभी यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई, कोरोना एक बहुत कॉमन बहाना मिला हुआ है, तो लोग कहते हैं कोरोना के टाइम से ये हो गया। आप जब पार्टी से मिले ही नहीं हो तो वो ब्रोकर आपको कुछ भी बोल सकता है, सर पार्टी के अंदर यहाँ पे लड़के की डेथ हो गई तो अब वो डेथ निपटाए या आपकी पेमेंट करे, तो उसके अंदर क्या होगा, टाइम एक्सटेंड होता चला जाएगा जब तक वो ब्रोकर बेच नहीं देता आपकी प्रॉपर्टी एट अ प्रीमियम। तो आज हमने दोनों, दोनों साइड के पक्ष मैं क्लियर रख रहा हूँ कि एक क्या हानि हो सकती है प्लॉट ओनर को एक लेजिटिमेट Real estate ब्रोकर को भी फाइल देने में, क्योंकि ultimately end of the day उनका uh, जो ये कम्युनिटी का एजेंडा यही होता है कि प्रॉफिट बुक करना, और uh, अगर बायर नहीं है या अगर वो आपकी प्रॉपर्टी पे मेहनत नहीं कर रहा है तो या तो वो पूरी पेमेंट टाइम से करे या फिर वो आपसे टाइम बढ़वाएगा, right. So I think plot के अंदर ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पे इम्प्रूवमेंट की या लेजिटिमेट चीज़ों की ज़रूरत है, बट आप सब लोग जानते हो कि जब प्लॉट की डीलिंग होता है तो मोस्टली वाइट नहीं होती, कभी-कभी कैश भी इन्वॉल्व होता है। दो सरकार ने काफ़ी बंदिशें यहाँ पे लगाई हैं कि कैश की इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल ना रखी जाए और बीस हज़ार रुपये से ऊपर जो भी है कम कैश ले सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं ले सकते, बट इंडस्ट्री ऐसे ऑपरेट नहीं करती है। So this was this was the truth about the plot segment. I'm going to continue the series and discuss other phases, right? जहाँ पे uh, I think there the light has to be brought. ठीक है, so this was Ashish Gutt. I'm going to see you next time very soon.
Right, if you've watched my video till now, please make sure you hit that like button, because my commitment to YouTube is going to increase, my commitment to social media is going to increase. So consider subscribing it right now.